अमेरिका में इस साल के अंत में राष्ट्रपति चुनाव होने हैं। रिपब्लिकन और डेमोक्रेट खेमे के नेता प्रचार में पूरी ताकत झोंक रहे हैं। इसी बीच शनिवार को एक चुनावी रैली में रिपब्लिकन नेता डोनाल्ड ट्रंप पर गोलीबारी की गई। इस हमले में पूर्व राष्ट्रपति बाल-बाल बच गए। इस पूरी घटना के पीछे जिस शख्स की पहचान हुई है, वो महज बीस साल का थॉमस मैथ्यूज क्रुक्स था। उसे गोलीबारी के तुरंत बाद ही एक स्नाइपर ने मार गिराया। क्रुक्स द्वारा ट्रंप को निशाना बनाए जाने से उनका परिवार गहरे सदमे में है। उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि आखिर उनके बेटे ने ऐसा क्यों किया। वहीं उनके साथियों ने उसे शांत स्वभाव का बताया। डोनाल्ड ट्रंप की रैली में गोलीबारी होने से राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। वहीं आरोपी शख्स का परिवार अभी भी इस असमंजस में है कि आखिर ये सब क्यों हुआ।